नमस्कार, न्यूज टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला अब शुरू करते हैं। केंद्र सरकार के द्वारा सेना में बहाली के लिए लागू किए गए अग्निपथ स्कीम के विरोध में छात्र संगठन द्वारा बुलाए गए झारखंड बंद का पश्चिमी सिंहभूम जिला में बेअसर रहा। आम दिनों की तरह आवागमन जारी रहा और दुकानें खुली रही। बंद को लेकर पुलिस प्रशासन जगह-जगह मुस्तैद थी। जिले के सभी शहरों में पुलिस जवान तैनात थे। सभी चौक चौराहों पर पुलिस बल तैनात थे। पूरे शहर में पेट्रोलिंग जारी थी। शहर के मुख्य जगहों पर ड्रोन कैमरा से नजर रखा जा रहा था ताकि किसी भी तरह की गड़बड़ी की सूचना मिलने पर उससे निपटा जा सके। जिले में बंद पूरी तरह से बेअसर रहा। आम दिनों की तरह आवागमन जारी रहा। लंबी दूरी की बसों का आवागमन होते रहा। लोग भी आम दिनों की तरह बाजार में मौजूद थे। सभी दुकानें पूरी तरह से खुली थी। रेलों का भी आवागमन जारी रहा। एसडीपीओ दिलीप खलखो ने कहा कि चाईबासा में बंद का कोई असर नहीं है, लेकिन एहतियात के तौर पर निगरानी रखा जा रहा है। इग्नू महिला कॉलेज चाईबासा में जुलाई 2022 सत्र के लिए ऑनलाइन नामांकन और पुनः पंजीकरण की अंतिम तिथि 30 जून तक कर दी गई है। इग्नू में स्नातक डिग्री कार्यक्रम में एकाधिक प्रवेश और निकास की सुविधा है। नई शिक्षा नीति 2020 के तहत प्रथम वर्ष के पाठ्यक्रम के पूरा होने की सुविधा है। प्रथम वर्ष के पाठ्यक्रम के पूरा होने पर कार्यक्रम छोड़ने वाले विद्यार्थियों को प्रमाण पत्र दिया जाएगा। पहले दो वर्ष का कोर्स पूरा करने वालों को कार्यक्रम छोड़ने पर स्नातक प्रमाण पत्र और तीन वर्ष पूरा करने वालों को डिग्री मिलेगी। साथ ही एक साथ दो कार्यक्रम में नामांकन भी ले सकते हैं। ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 25 जून है। अनुसूचित जाति जनजाति संगठनों की 26 जून 2022 को रांची में होने वाली एक दिवसीय अधिवेशन में शामिल होने को लेकर अखिल भारतीय परिसंघ की बैठक सिंहभूम स्पोर्ट्स एसोसिएशन चाईबासा में हुई। बैठक की अध्यक्षता करते हुए सुरेश चंद्र देवगम ने कहा कि रांची में होने वाली एक दिवसीय अधिवेशन में पश्चिमी सिंहभूम जिला इकाई के साथ All India Bankers Welfare Association, Akash Group, Jharkhand Police Association, Ho Writers Association के अलावे अन्य संगठनों के पदाधिकारी शामिल होंगे। अधिवेशन को लेकर जिला में जागरूकता अभियान चलाकर अधिक से अधिक लोगों को इसमें शामिल होने की अपील की जा रही है।
बैठक में वीर सिंह बिरुली, संचू तिर्की, लालू कुजूर, सिकंदर बिड़ुली, जयराम बारी समेत काफी संख्या में लोग शामिल थे।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, Chaibasa.
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, Chaibasa. जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
रोटरी क्लब Chaibasa की ओर से पीपीएच के तहत स्वास्थ्य उपचार केंद्र आरोग्यम में स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में 50 लोगों का स्वास्थ्य जांच किया गया। शिविर में डॉक्टर श्रीकांत अग्रवाल के नेतृत्व में उच्च रक्तचाप, मधुमेह, यूरिक एसिड और वजन की निःशुल्क जांच की गई। जांच के बाद जांच कराने आए लोगों को डॉक्टर श्रीकांत अग्रवाल ने उचित सलाह भी दिया। कार्यक्रम के संयोजक सुनीत खिरवाल ने कहा कि लोगों को स्वस्थ रहने के लिए निरंतर जांच आवश्यक है। यह शिविर इसी जागरूकता के लिए लगाया गया है। सचिव विकास दोदराजका ने कहा कि यह चौथा शिविर है। इसमें विशेषज्ञ चिकित्सकों के द्वारा लोगों को निःशुल्क स्वास्थ्य जांच की सुविधा प्रदान की जाती है। भारत बंद को लेकर सोमवार को सभी विद्यालय बंद रहेंगे। अग्निपथ योजना के विरोध में बुलाए गए भारत बंद को लेकर शिक्षा विभाग के सचिव के निर्देश पर जिला शिक्षा पदाधिकारी नीरजा कुजूर ने 20 जून को सभी कोटि के सरकारी और निजी विद्यालयों को बंद रखने का निर्देश दिया है। आज के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक न्यूज़ टाइम्स की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।